नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ अनुराग गुप्ता। तारीख 14 फरवरी, ये दिन भारतीय इतिहास के लिए एक काला दिन साबित हुआ, क्योंकि जम्मू कश्मीर के pulwama में सीआरपीएफ के 40 जवान शहीद हो गए। इस हमले की जिम्मेदारी jaish e mohammad ने ली। पूरे देश में इस हमले को लेकर आक्रोश था, गुस्सा था और आज भी ये देश उबल रहा है और प्रतिशोध की चाह रखता है। खास बात यह रही कि इस गुस्से के बीचों बीच ही छत्तीसगढ़ के रायपुर रेलवे स्टेशन पर आज देश की शान तिरंगा 100 फीट ऊंचा फहराया गया। आपको बता दें कि रायपुर के रेलवे परिषद में 100 फीट ऊंचा तिरंगा फहराया गया है और ये भारतीय रेलवे की तीन महीने पहले की स्कीम के तहत किया गया है। भारतीय रेलवे ने तीन महीने पहले यह निर्णय लिया था कि देश भर के ए वन के स्टेशनों पर समान ऊंचाई वाले तिरंगे फहराए जाएंगे और इसी के तहत वहां पर रमेश बैस जो सांसद हैं उन्होंने तिरंगा फहराया। आइए देखिए Prabhasakshi की रिपोर्ट। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर के मरीन ड्राइव पर 205 फीट ऊंचा तिरंगा लगा है जो लोगों को आकर्षित करता है। एयरपोर्ट पर भी करीब 100 फीट ऊंचा तिरंगा लगाया गया है जो दूर से ही नजर आता है। अब स्टेशन परिसर में भी तिरंगा यात्रियों में देश प्रेम का जज्बा जगाएगा। स्टेशन पर तिरंगे की सुरक्षा की जिम्मेदारी रेलवे पुलिस बल यानी आरपीएफ की होगी। इसके लिए आरपीएफ पुलिस के जवान लगातार मॉनिटरिंग करेंगे। साथ ही साथ सीसीटीवी कैमरे से भी नजर रखी जाएगी ताकि तिरंगे की शान में किसी भी तरह की चूक ना हो। अधिकारियों ने कहा कि खास तौर पर इस क्षेत्र की सुरक्षा की पूरी व्यवस्था होगी। भारतीय रेलवे ने इसके तहत देश के 75 स्टेशनों का चयन किया जहां तिरंगा झंडा लगाया जाना है। इसमें प्रदेश के दो रेलवे स्टेशन रायपुर व बिलासपुर का चयन हुआ है। इसी के तहत रायपुर रेलवे स्टेशन परिसर पर सोमवार को 100 फीट ऊंचा तिरंगा फहराया गया।